आप सभी aanipro के दर्शक वृंद का पुनः एक बार स्वागत और अभिनंदन चैनल aanipro पर। मित्रों, आज विश्व के प्रथम सबसे पहले काउंटिंग करने वाले देश भारतवर्ष के विक्रम संवत 2080 के चैत्र शुक्ल प्रतिपदा पे आप सभी को नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। मित्रों, मेरा वीडियो थोड़े सा लेट से आया है क्योंकि बीच में बरसात हो रही थी और थोड़ी सी तबीयत ख़राब हो गई बारिश में घुमाने से। और जैसा कि आप जानते हैं, मेरा जितना भी प्रॉपर्टी का वीडियो आता है उसमें 99% अपने ही ग्रुप के मेरे वीडियो होते हैं। हमारे साथ हम अपने 4-5 लोग हैं ग्रुप में, अपना सौदा उठाते हैं। कुछ व्यक्ति कहते हैं पूरा का पूरा मेरा है और वो मेरी कटाक्ष करते हैं। मुझे किसी से कोई मतलब नहीं है, लेकिन मुझे इतना है कि मैं जो भी बता रहा हूँ सत्य बता रहा हूँ और सत्य के सिवाय अपनी जानकारी के हिसाब से कोई भी असत्य के मैं साथ नहीं लेता। तो मेरे साथ देखिए, मैं बहुत बड़ा व्यक्ति नहीं हूँ, छोटा सा व्यक्ति हूँ और मेरे साथ जब हम अच्छे कर्म करते हैं तो बहुत लोग आपके साथ जुड़ने के लिए तैयार होते हैं। कई सारे फाइनेंसर हैं जो मुझ पे विश्वास करते हैं और मेरे कहने पे पैसे लगाते हैं और उन्हीं के पैसे से देखिए वो मिलके हमारे ग्रुप है जो प्रॉपर्टी उठा करके हम लोग एक साथ अपने ही तरीके से बेचते हैं, किसी दूसरे डीलर का प्रॉपर्टी नहीं होता है। आपको मैं बहुत जल्द ही इंटरव्यू में दिखाऊंगा जहां पे दूसरे डीलर बेच रहे हैं तीस हज़ार रुपये गज, अट्ठाईस हज़ार रुपये गज, मैंने वहीं पे बीस हज़ार रुपये, उन्नीस हज़ार रुपये, बाईस हज़ार रुपये गज पे प्रॉपर्टी दिया है। और उनका कहना हुआ कि सर आप जो भी बताते हैं हंड्रेड परसेंट सच बताते हैं। अब मुझे कोई कहीं भी कुछ भी बहकावे में ले आए, मुझे भरोसा हो गया आपकी बातों पर। वाकई में लोग एक साल पहले वहाँ पर पच्चीस हज़ार रुपये गज लिया और आपने मुझे उन्नीस हज़ार रुपये गज दिया। तो देखिए, मैं सत्य का साथ लेकर चलता हूँ और उनका विश्वास उस व्यक्ति का, उस शख्स का जिन्होंने प्लॉट लिया है, परसों पेपर करवाया है, सुनील प्रभु हैं रोहिणी सेक्टर 17 से। मैं उनका भी वीडियो शीघ्र ही एक छोटी सी क्लिप डालूंगा और उनके इंटरव्यू डालूंगा। आज मैं हूं भारत की राजधानी क्षेत्र दिल्ली 81 के पास भगत सिंह कॉलोनी में। तो ये आप ठीक मेरे पीछे देख रहे हैं, ये 151 गज का एक सौ इक्यावन गज का, जिसके फ्रंट आपको इस 40 फुट पे 31 फीट का मिलेगा, 31 फीट का 40 फुट पे फ्रंट मिलेगा। और यदि आप इस 18 फीट की गली में देखें पीछे तो यह 49.9 का फ्रंट इस पे मिलेगा आपको। तो 31 का फ्रंट बहुत होता है 40 फुट है, क्योंकि ये कमर्शियल रोड है, इस कॉलोनी का सबसे चौड़ा रोड है। और ये पीछे आप रामा विहार देख रहे हैं, यदि 40 फुट रोड पे रामा विहार में बात करें सवा लाख रुपए, डेढ़ लाख रुपए गज है। और यहाँ पर आज आपको जिस रेट में मैं उपलब्ध करवा रहा हूँ तो आप समझ सकते हैं कि आने वाले ज़्यादा नहीं, साल भर डेढ़ साल में इसकी कॉस्टिंग साठ हज़ार रुपये गज हो जाएगी। ठीक आप मेरे 40 फुट पे देख रहे हैं, यहाँ से आप डेढ़ सौ मीटर आगे निकलते हैं तो आपको बस स्टैंड मिल जाता है। यदि आप लेफ्ट जाएंगे तो मुंडका मेट्रो स्टेशन जो करीब पाँच किलोमीटर मिलेगा, और यदि राइट में आप जाते हैं तो जो नौ सौ उनतीस नंबर रिठाला मेट्रो स्टेशन के लिए जाती है वो करीब आठ किलोमीटर है। फ्यूचर में मेट्रो स्टेशन हेलीपोर्ट पे आएगा, जो बवाना नरेला को एक्सटेंड कर रहा है, वो आपको करीब दो किलोमीटर पे मिल जाएगा। तो अब बात करते हैं कि इस प्लॉट में देखिए पहले वाली वीडियो में और अब में काफ़ी रेट बढ़ गया है, क्योंकि यू ई आर टू जो गुड़गांव एन एच एट से होते हुए और यहाँ रसूलपुर गांव मुंडका और द्वारका होते हुए रोहिणी सेक्टर सैंतीस हेलीपोर्ट होते हुए निकल रहा है, उस रोड का जो एग्जिट और एंट्री एक्सप्रेस वे का दिया गया है बिल्कुल इसी भगत सिंह के नियर बाई में है, जो हार्डली 200 से 250 मीटर पे एग्जिट एंट्री गेट है। तो यदि आपको कल को गुड़गांव या सोनीपत या द्वारका या मुंडका जाना है तो आप एक्सप्रेस वे पे जा सकते हैं, क्योंकि सबके ये इधर आसपास के जितनी कॉलोनी है, रमा विहार या उत्सव विहार या कराला या आनंदपुर धाम, शिव विहार, इस सब कॉलोनी वालों को यहीं पर एंट्री एग्जिट पे आना पड़ेगा और फिर आप जा सकेंगे गुड़गांव की तरफ या फिर सोनीपत की तरफ। पूरी आबादी मैंने दिखाया और मैं आ गया 40 फुटे रोड पर। तो यह 31 का फ्रंट 40 फुट पे और 49 का 49.9 का फ्रंट आपको 18 फीट पे मिलेगा। इस प्लॉट की जो रेट है करीब सैंतीस हज़ार रुपये गज है। और आप सबसे मैंने कहा था उस टाइम आप लेते, किसी सज्जन पुरुष ने लिया और आज उसको पुनः मैं बेचने के लिए तैयार हूँ। तो डेढ़ एक सौ इक्यावन गज आप ले सकते हैं। L टाइप का ये प्लॉट होगा जो दक्षिण दिशा में 31 फीट फ्रंट मिलेगा 40 फुट रोड पे और 49.9 का फ्रंट मिलेगा 18 फीट पे जो पश्चिम दिशा का होगा। एक आप देखिए यही प्लॉट है जो गौ माता बैठी है, यही सामने ये प्लॉट है, भरत है, बिल्कुल मिट्टी डली हुई, बाउंड्री किया हुआ है और बिल्कुल रोड के लेवल में है। आप चाहें तो यहाँ पे अपना दो तीन दुकानें भी निकाल सकते हैं, या तो इकतीस की फ्रंट के साथ पूरी बड़ी सी दुकान निकाल लीजिए। इन फ्यूचर ये कमर्शियल एक्टिविटी होने पर यहाँ भी लाख, सवा लाख, डेढ़ लाख रुपए गज होगा। तो देखिए बैंक में आप रखें नौ साल में डबल होगा, यहाँ पे आपको तीन साल में डबल होने के पूरे पूरे हंड्रेड परसेंट दावे के साथ कहता हूँ। और अच्छे अच्छे घर बने, अच्छे लोग रह रहे हैं, वो मैं आपको दिखाऊंगा। इस साइड से फ्रंट में आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ के आप फ्रंट देखें, ये जो आप देख पा रहे हैं ये 49.9 यहाँ से मिलेगा इस रोड से, तो एक सौ इक्यावन गज बनता है। और जो भी आपके पेपर पे होगा पैसे उसी के देने हुए। देखिए अब मैंने रेट बताया सैंतीस हज़ार रुपये गज, तो मोल भाव आपका अधिकार है और बिल्कुल इस बहाने हमारी आपकी दो चार लाइनें बात हो जाती है। और प्रभु जब एक रुपये जेब में आएगा तो मैं सौदा देकर भेजता हूँ। और कई जो हमारे ऑफिस में लड़के थे और गलत हरकत करने की वजह से हमारे कस्टमर जैसे एक सुमन सोनी थी, उनको उन्होंने काफ़ी महंगा प्लॉट दे दिया मुझसे छुप के, बाद में उनसे मुझसे मिली तो कह रहे सर आपका तो सस्ता होता है, मेरे को तो इन्होंने बहुत महंगा दे दिया और आपके साथ ही वो रहा करते थे। तो देखिए किस जो भी मेरे साथ होते हैं उस पर विश्वास करके, एक शर्मा जी हैं जो रामा विहार में पेमेंट कर दिया, वो डीलर मेरे साथ थे और उन्होंने ठीक है एक मीटिंग हुई, लेकिन मैं तो बिना पेपर करे या पेपर देखिए पेमेंट करते हैं तो आप बयाना करते हैं तो उस टाइम पूरा पेपर देखा जाता है और हम पूरे पेमेंट पहले कभी कोई कस्टमर नहीं देता है। अब जिस दिन मेरा जितना भी हुआ है same day payment same day paper करवाया मैंने, और जब वो मेरे को बुलाए नहीं, मैंने उनको कई वर्ष मतलब छः महीने सात महीने से शुभकामनाएं भी भेजता रहा, मेरे फ़ोन भी करा कि गुरुजी मेरी कोई सेवा हो, क्योंकि वो प्लॉट मेरे नहीं थे, किसी के थ्रू गया था, मतलब कोई और भी डीलर था जिस, तो मेरा केवल मात्र एक छोटी सी कमीशन बन रहा था और वो कमीशन से बचने के लिए लालच में चले गए उनके पास और डीलर ने ऐसा व्यवहार किया कि आज तक उनको प्लॉट का पेपर नहीं मिल रहा है, वो बहुत परेशान है। बीच में मेरी उनसे गुफ्तगू हुई और मैंने उनसे कहा भी कि आपने मुझे मेरी सेवा दे दीजिए। हाँ सर देखते हैं करेंगे, मैं कहा पेपर करवा ले, हाँ जी हो गया सब कुछ बढ़िया हो गया प्रभु। अब वो फंसे हुए हैं और मुझे याद कर रहे हैं। मेरी वीडियो पे उन्होंने कमेंट भी किया था कि मैं इनका देखिए मेरा कोई, मैं आपको पूरा वीडियो चैट दिखाऊंगा। मेरे से दुआ सलाम तक उन्होंने बंद कर दिया। सोचा इन्होंने कि मुझे एक छोटी सी रकम तीस बत्तीस हज़ार देने के लिए मेरे से बिल्कुल कट गए। आज मेरे पास आए हैं तो मैं समझता हूँ कि शर्मा फैमिली को सोचना चाहिए, सत्य का साथ देना चाहिए। डीलर जो बीच में कोई था तो मुझे तो चाहेगा साइड कर दे और आपसे पैसा लेना, मैं होने नहीं देता गलत चीज़ें, तो आपने मुझे साइड कर दिया। फिर भी मेरा प्रयास है कि आपको उस दलदल से निकालूं और आपको प्लॉट मिल जाए। खैर देखिए सच्चाई बोलिए, आप शर्मा फैमिली हैं, ब्राह्मण हैं और लोग कहते हैं ब्राह्मण, तो मैं भी एक ब्राह्मण फैमिली से हूँ, तो सत्य का एकदम साथ देता हूँ। तो मुझे आप में कुछ कमियाँ नज़र आई जो मुझे तकलीफ़ देती है, तो इस तरह की मैंने वो भी रखा हुआ है। तो ये फ्रंट में।
तो आप सभी आदरणीय दर्शक बिंद का बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने अपना बहुमूल्य समय इस वीडियो पर दिया है और मैं आगे भी आपकी सेवा में हाजिर रहूँगा। कुछ भी मेरे में कमियां हैं, त्रुटि है तो कृपया मुझे व्हाट्सअप करके सजेशन दें। फ़ोन नहीं उठाता हूं तो व्हाट्सअप ज़रूर करें, मैं माफ़ी चाहता।